Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे NIFTY 50 के बारे में कि कल NIFTY 50 कहाँ ओपन हो सकता है, कौन से लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, क्या कल NIFTY 50 गैप अप होगा, गैप डाउन होगा, फ्लैट होगा, और सबसे बड़ा क्वेश्चन, हमें ट्रेड कहाँ पर मिलेगी। तो भैया पहली बात तो मैं आप लोग को ये बता देता हूँ, अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, उसको कर लो ज्वाइन, प्लस चैनल को कर लो सब्सक्राइब, because जितना आसानी से, जितना इजी वे में यहाँ पर आपको पता चलता है जब NIFTY 50 के बारे में, वो कहीं भी नहीं पता चलेगा। तो अगर हम कल की बात करें कि तो मार्केट हमारा भैया क्लोज हुआ था अराउंड सत्तर हज़ार तीन सौ अठानवे, यानी कि बोला जाए तो सत्रह हज़ार चार सौ पे हमारा मार्केट क्लोज हो गया। अच्छी बात है, अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा और वो ये भी बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। आज हमारा मार्केट का हॉलीडे था, तो सबसे पहले हम थोड़ा ग्लोबल व्यू देख लेते हैं। एक्चुअली ग्लोबल व्यू आज का भी देखना इंपॉर्टेंट है। तो डाउ जोन्स और नैस्डैक की बात करें तो ठीक ठाक आपको दिख रहे हैं पॉजिटिव में, वेरी बुलिश सिग्नल भी आपको देखने को मिल रहा है। एंड एस जी एक्स निफ्टी हमारा कहीं ना कहीं, ये एक सेकेंड, ये आज का मार्केट ओपन हो गया क्या? एक मिनट है, कल का तो काफ़ी सही था, I think आज का ओपन हो गया है मार्केट। हम बात करेंगे कल के बारे में। तो कल हमारा मार कहाँ पर टिका था ये जाके, तो तीन अप्रैल को हमारा मार्केट था तैंतीस हज़ार दो सौ पैंतालीस पे, और उसके बाद था तैंतीस हज़ार छः सौ के आसपास, यानी कि अच्छा खासा मूव दिया था कल के दिन। अब आज की बात करें तो आज ये जस्ट ओपन हुआ है, तो आज ज़रूर देख लेना कि कहाँ पर ये क्लोज़ हो रहा है। अभी देख लीजिए पॉजिटिव में आ चुका है, नैस्डैक ऑलरेडी पॉजिटिव में चल रहा है, तो जो सिनेरियो है वो अभी भी पॉजिटिव है यूएस का। तो कल हम पॉजिटिव रह सकते हैं, लेकिन हमारे कुछ अब ऐसे लेवल्स पे मार्केट आ गया है जहां पर रेजिस्टेंस जोन बढ़ चुके हैं। तो ये तो हमारा हो गया पाँच मिनट का चार्ट, ठीक है, जो हम फॉलो करते हैं जब हम इंट्राडे कॉल्स लेते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि कहाँ पर हमारे लिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट बना हुआ और आपको किस तरीके से कल को ट्रेड लेना है अगर आप ट्रेड करते हैं। प्लस आपको बोलूँगा, देखिए मैं NIFTY 50 के बारे में अपने टेलीग्राम पर पूरे दिन रहता हूँ, जहाँ मैं आपको दो से चार ट्रेड भी प्रोवाइड कराता हूँ जो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहती हैं। अभी तक का सक्सेसफुल रेट बोला जाए तो वैसे एटी नाइन्टी परसेंट है, आप जाके एक बार जरूर चेक कर लीजिए। सो, हमारा मार्केट क्लोज हुआ है, यहाँ पर आप बात कर लेते हैं जल्दी से। और हमारी जो स्टार्टिंग हुई थी मार्केट की वो हुई थी इस जगह जो थी सत्रह हज़ार चार सौ बीस के कहीं ऊपर, और यहाँ पर हमने रेजिस्टेंस वापस से देखा चार सौ दस बारह पंद्रह के आसपास, यानी कि सत्रह हज़ार चार सौ दस से लेके चार सौ तीस ये हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला लास्ट डे, ठीक है। यहाँ पर कुछ ट्रेंड लाइन बनी हुई है जो बहुत पहले की बनी हुई है, ये वाली, ये वाली, ये वाली और ये वाली, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में देने की ज़रूरत है क्योंकि आने वाले दिनों में मार्केट या तो ऐसा जाएगा या ऐसा जाएगा, तो ये काफ़ी ज़्यादा काम आएंगी आपको।
सो मार्केट हमारा ओपन हुआ था गैप अप, then हमारी हुई गैप फिलिंग, जो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि most of the time gap filling हो रही है और इंस्टेंट हो रही है, तो जहाँ यहाँ पर आपको एक अपॉर्चुनिटी बनती है बाइंग करने की जिस तरह मार्केट जा रहा है। अब अगर हम कल की बात करें तो अगर हमारा मार्केट देखिए सी साइड में आप कम जाएंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, हो सकता है आपके स्टॉप लॉस हिट हो जाए, सीधा क्लियर कट बोल रहा हूँ, because 17,400 पे आपने देखा रेजिस्टेंस, यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है रेजिस्टेंस लेके, यानी कि ऊपर जा रहा था, वहाँ से लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आ गई, ठीक है। मार्केट हमारा ओपन हुआ, वहाँ से भी बोला जाए तो सेलिंग आ गई। जस्ट इसके ऊपर 17,450 का ये लेवल है जो ऑलरेडी रेजिस्टेंस है बहुत टाइम से, ठीक है। उसके बाद हमारे पास 17,550 का भी लेवल है रेजिस्टेंस, प्लस 17,500 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करेगा। तो हर 50 पॉइंट पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहे हैं ऊपर की तरफ। तो क्या आप लोग सीई की ट्रेड लेना पसंद करेंगे? क्या आपको लगता है यहाँ पे आपका पैसा बनेगा अच्छे से? हो सकता है बने, पर जो मोस्ट ऑफ the chance है वो है कि भैया आपका स्टॉप लॉस जो आप 10 पॉइंट का या 5 पॉइंट का लेके चलते हो वो हो जाएगा हिट, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। अगर कल मार्केट हमारा कहीं 17,450 के आसपास ओपन होता है, यानी कि 50-60 पॉइंट ऊपर, और वहाँ से आपको रिजेक्शन फेस होता है, तो आप कहाँ जाएंगे? पीई साइड। पहला आपका ट्रेड रहेगा कहाँ तक? 17,400 तक के लिए। हो सकता है 420 पे रिवर्सल हो जाए, हो सकता है 400 पे आके रिवर्स हो, because अब ये कहीं ना कहीं सपोर्ट की तरह काम कर जाएगा अगर हम यहाँ कहीं ओपन होते हैं तो। Because अगर हम उसके नीचे जाएँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस मिला, यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस मिला, ये पिछले 2 दिन की बात हो रही है। तो ये लेवल कौन सा है? 17,380 का। और अगेन आप अगर यहाँ देखेंगे छोटा सा, तो यहाँ पर भी आपको 400 पे देखा रेजिस्टेंस, यहाँ पर देखा 80 पे सपोर्ट, और उसको तोड़ते हुए मार्केट ऊपर चला गया था, ठीक है। तो 380 भी आपके लिए कहीं ना कहीं एक सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा। ओके, नीचे की ओर बात करें तो 17,350, जहाँ पर मैंने आपको ट्रेड्स दिया था कल के दिन, और हमने यहाँ 2 ट्रेड बनाया था और दोनों हमारी ट्रेड सक्सेसफुल रही थी। तो भैया जल्दी से आ जाओ टेलीग्राम पे, सीधा सीधा बता रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन बहुत पहले की बनी हुई है, एग्जैक्ट लेवल पे हमारे मार्केट ने सपोर्ट लिया, एग्जैक्ट लेवल से मार्केट ने रिवर्सल दिखाया, जो कि हमने आपको पहले भी बता रखा था। तो अगर हम इस लेवल पे वापस आते हैं तो मोस्ट ऑफ the chance है यहाँ पर हम सपोर्ट लेके वापस ऊपर चले जाएंगे, because market की कंडीशन एज सच निगेटिव नहीं है, ठीक है। अगर निगेटिव होगा तो हम इसको तोड़ ताड़ के नीचे निकल जाएंगे, बट ऐसा कुछ अभी फ़िलहाल नहीं है कि हम भैया इतना बड़ा गैप डाउन दे दें, नीचे चले जाएं। अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है, अगर सेलिंग आती है, तो यहाँ पे हम सपोर्ट लेने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर भी हम सपोर्ट लेने की कोशिश करेंगे। अब बात कर लेते हैं सिनेरियो। अगर हम गैप अप ओपन होते हैं कहीं इसके आसपास या इसके ऊपर, तो हम देखेंगे कि 17,450 के ऊपर टिक रहे हैं। अगर टिक रहे हैं तो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा 500 और 550, ठीक है। अगर नहीं टिक रहे हैं तो फटाक से आपको लेना एक पीई कॉल, अपने 20 पॉइंट बनाने हैं और एग्जिट कर देना है ट्रेड को, ठीक है। और हम अगर नीचे चले जाते हैं, मान लीजिए गैप, गैप अप ओपन हुए रेड कैंडल, रेड कैंडल, तो यहाँ पर आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इन इन लेवल्स पे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, पहली ट्रेड आपकी वहाँ बन जाएगी। अगर हम फ्लैट ओपन होते हैं तो आपको पता है कि सी साइड में जाना नहीं है ज़्यादा, because resistance resistance resistance, बहुत सारे रेजिस्टेंस हैं। अगर हम आज के ये जो सत्रह चार सौ के आसपास ओपन होते हैं और इसको तोड़ते हुए नीचे आते हैं तो पहला लेवल है सत्रह तीन सौ पचास, जहाँ का आप ट्रेड ले लेंगे अगर इसको तोड़ के हमारा मार्केट नीचे आता है। और अगर इसको भी तोड़ता है तो आपके लिए सत्रह तीन सौ दस के लेवल ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर भी आपको एक अच्छी खासी ट्रेड मिल जाएगी पीई साइड में। और अगर गलती से हम इसको तोड़ देते हैं सत्रह हज़ार तीन सौ दस को, देन आप आंख बंद करके पीई कॉल ले सकते हैं, आपके पॉइंट्स बन जाएंगे। नहीं बने मेरे को आके टेलीग्राम पे बताओ, एक्चुअली वहाँ आप मैसेज नहीं कर सकते, कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा, हर एक बंदे को रिप्लाई देता हूं जो भी मुझे मैसेज करता है किसी भी बात के लिए। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर आएँ और इंटरेक्ट करें मेरे से, आपके लिए मेरे लिए दोनों के लिए मज़ेदार रहेगा। सो ये हो गया हमारा कल का व्यू। हमें लगता है मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ओपन होगा, गैप अप, देन उसके बाद नीचे आएगा मार्केट, कहीं एक लेवल पे सपोर्ट लेगा और देन वापस ऊपर जाने की कोशिश करेगा, जैसा कि हमने यहाँ देखा। और मार्केट का व्यू अभी भी पॉजिटिव है, निगेटिव नहीं है। जी हाँ, रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन मार्केट का व्यू पॉजिटिव है, जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे मार्केट ने सेल ऑफ दिखाया, लेकिन अच्छे लेवल से बाउंस बैक किया और अच्छे लेवल्स पे क्लोजिंग भी दिया, जो कि कल के दिन काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा कि हमने क्लोजिंग ऐसा नहीं दिया कि हम ऊपर चलेगा और लास्ट के आधे घंटे में हमने ड्रॉप कर दिया, नहीं, स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है जो काफ़ी शानदार है। तो यस, ये है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कल के मार्केट के लिए, सिंपल भाषा में, इजी लैंग्वेज में, हर एक बंदे को समझ आ जाए। अगर समझ कुछ आ गया हो तो भैया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, प्लस टेलीग्राम पर आके ज्वाइन हो जाओ। और मैं लिख के दे सकता हूँ आपको ज़रूर फ़ायदा होगा अगर आप इंट्राडे करते हैं तो आपको वहाँ से बहुत बेनिफिट मिलेगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका कोई चार्जेस नहीं है। So thank you so much, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में। लेकिन हाँ जी, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, भाई को थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ। Thank you.